नमस्कार दोस्तों, 29 नवंबर 2020 को पूना और 8 दिसंबर को इंदौर। जिस व्यक्ति को पर्सनल palmistry में इंटरेस्ट हो तो इन शहरों में मैं आ रहा हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp नंबर है, तो कोई भी व्यक्ति संपर्क करके जानकारी ले सकता है। इनकी एज 24 इयर्स है। अब देखते हैं इनके हाथ में क्या-क्या एनालिसिस में सामने आता है। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो उंगलियां ऊपर की तरफ हो तो ऐसे लोग समय पर जो निर्णय लेना होता है वो ले नहीं पाते और उसके बाद पछतावा होता है कि मैंने ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था, और ये जीवन भर प्रॉब्लम होता है, इसका कोई उपाय भी नहीं। ये कंप्लीट रेक्टेंगल पाम है। ऐसे लोग बैठे-बैठे या बोलकर कार्य करने की इच्छा शक्ति वाले लोग होते हैं। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जीत होगी और काफ़ी बड़ा फैलेंज है। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, लॉजिक के साथ तथ्यों के साथ अपनी बात रख पाते होंगे। उंगलियां छोटी है, हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और फास्ट निर्णय लेते हैं। अब ये उंगलियां ऐसे बड़ी दिख रही है, पर अगर इस पाम के मुकाबले में काउंट करें तो ये उंगलियां छोटी ही है। ये उंगली थोड़ी सी भी बैंड हुई तो व्यक्ति में धार्मिक भावना रहती है। सूर्य की उंगली काफ़ी बड़ी है, ये व्यक्ति को हिम्मती स्वभाव देती है। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो बहुत आसानी से लेते हैं और जीवन का आनंद लेने वाले लोग भी होते हैं। ये उंगली का जब फर्स्ट सिरा टिल्ट होता है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति पैसा कमाने की ललक अच्छी खासी रखता है, पर फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही है सूर्य की उंगली के, तो डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी वस्तु में व्यक्ति कमज़ोर होता है। अब चलते हैं इंक लगे हुए पाम पर। यहाँ पर इनके काफ़ी सुंदर साइन है, जो इतनी स्पष्टता से तो शो नहीं हो रही है पर हंड्रेड परसेंट दिख रही है। तो ये साइन पैसा तो नहीं देती पर बिजनेस माइंड जरूर देती है। सब्जेक्ट को समझने की बहुत अच्छी हुनर इनमें पाई जाती है। एक आध दो छोटी लाइन है तो कहीं ना कहीं ये एक माइनस पॉइंट है। यहाँ लाइनें होनी ज़रूरी है, पर एक आध लाइन है। ये जो शुक्र वलय बने हुए ये इनको कला प्रेमी बनाते हैं। ऐसे लोग कला की जानकारी बहुत अच्छी रखते हैं।
और बुध पर्वत इतना अच्छा तो नहीं कहूँगा और इतना ख़राब भी नहीं कहूँगा। यहाँ पर उभार ज़रूर है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति नाम के प्रति ज़्यादा जागरूक होता है। यहाँ पर एक यश साइन भी बनी हुई है, छोटी है पर व्यक्ति को जीवन में यश मिलेगा। अब इनकी पॉजिटिव साइनें देखने की कोशिश करते हैं कितनी है। एक यहाँ पर है, ये काफ़ी सुंदर साइन है। एक यहाँ पर भी है जो इतनी स्पष्टता से आई नहीं है। तो पैसा तो मिलेगा इनको जीवन में। एक यहाँ पर भी है, एक इस जगह पर भी है और एक छोटी यहाँ पर भी है। शनि पर्वत पर ये जब लाइनें होती है तो ये व्यक्ति को पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है और जो भी कार्य करता है बड़े स्तर का करता है। तो कई लोगों को चारों लाभ प्राप्त होते हैं, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक लाभ प्राप्त होता है। जुपिटर माउंट छोटा है तो कहीं ना कहीं खराब नहीं है, छोटा जरूर है, तो ये परिवार से दूर रखेगा इनको। ये एक माइनस पॉइंट मिलता और दूसरा माइनस पॉइंट मिलता, उतना दबदबा नहीं होता, यानी उतनी वैल्यू समाज में नहीं मिलती जितनी मिलनी चाहिए। लाइनें भरपूर है, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पांच लाइन। ये जब लाइनें रहती है तो व्यक्ति palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह की मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवा भावी, धार्मिकता और मल्टीपल इनकम के स्रोत, ये चार वस्तुएं हंड्रेड परसेंट मिलती है। मल्टीपल इनकम के स्रोत इनके जीवन में रहेंगे और इनके तो बुध पर्वत पर फिश साइन है तो ये एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। अंदरूनी मंगल मध्यम टाइप का है तो शारीरिक ऊर्जा मध्यम टाइप की रहेगी। बाहरी मंगल भी कोई बहुत ज़्यादा उभार वाला नहीं है तो बहुत सेफ्टी लेकर मिलेंगे, बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक व्यक्तित्व नहीं रहेगा।
चंद्र पर्वत पर देखिए, इनकी जीवन रेखा इस तरह से चल रही है। ये यात्राएं भरपूर करवाएगी। ये ट्रायंगल मुझे लग रहा है इनके हाथ में, अगर ये कंप्लीट होगा तो ये हंड्रेड परसेंट जीवन में कभी ना कभी विदेशागमन कर लेंगे। विदेश सेटलमेंट के योग इनके हाथ में तीव्रता से दिख रहे हैं। और चंद्र पर्वत अच्छा है तो पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएं अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, विदेश से संबंध आता है, ये सारे गुण इनमें पाए जाते हैं। और अच्छे परचेसर भी होते हैं ये लोग। शुक्र पर्वत भी काफ़ी उत्तम है, जैसा चाहिए वैसा, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारा लक्षण इनमें पाए जाते हैं। अब ह्रदय रेखा को देखें तो ये जब एक तरह का fork बनता है तो ऐसे लोग अपनी बातों को बहुत अच्छी तरह से समझा पाते हैं। और ये ह्रदय रेखा यहाँ से शुरुआत हो रही है तो एज इकतीस बत्तीस के आसपास इनको पैसा कमाने की ललक बढ़ जाएगी। और ये पचास के आसपास पाँच छः साल थोड़ा सा झंझटों भरा जीवन रहेगा। हो सकता है इस पीरियड में थोड़ा सा ब्लड प्रेशर या इस तरह का कोई ना कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो। ज़्यादातर ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम क्रिएट होता है, इस तरह की कंडीशन होती है पाँच छः सालों के लिए। उसके बाद ये रेखा है व्यक्ति को माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है। और ये फ्लर्ट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो दुखी रहता है, आ, थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। अब इनकी जो माइंड लाइन है, ये माइंड लाइन को मैं देखूँ इस फोटोग्राफ में ऐसा लगता है कि जैसे टूट टूट के चल रही है। ये कंप्लीट ऐस, ऐसा महसूस होता है जैसे टूट टूट कर चल रही है। पर इनका अगर ये फोटोग्राफ मैं लेता हूँ बिना इंक वाला, तो उसमें इतनी टूटी हुई नहीं लग रही है। ये ऐसे चली और यहाँ तक सीधी चल रही है। तो हम इसी को मान लेते तो ये जैसे जैसे महत्वाकांक्षी दिखाती है व्यक्ति को और नीचे झुक रही है तो धार्मिकता आती जाएगी जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी। पर ये जब छोटी होती है तो जरा सा भी दबाव सहन नहीं कर पाते, थोड़ा सा भी दबाव आया तो विस्फोटक होते हैं। ये इनमें माइनस पॉइंट पाया जाता है। अब इनकी जीवन रेखा भी इतनी बारीक लाइनों वाला हाथ है कि कहीं ना कहीं एरर के चांसेस रहेंगे ही।
ये देखिए, एक 23 के आसपास एक रेखा ने आए और यहाँ पर कट किया। उसके बाद 25 के आसपास नियर एंड डियरर की डेथ शो हो रही है और लगभग ये लाइन अगर टच करती होगी आगे बढ़कर तो ये 26 के आसपास मैरिज भी कराएगी। उसके बाद 26 के आसपास शादी, उसके बाद 27 में एक बहुत बड़ी राहु रेखा आएगी जो इनको डिस्टर्ब करेगी। पर इन अगर ये पढ़ाई करना चाहे तो ये कम से कम 29 इयर्स तक ये पढ़ाई कर सकते हैं, 29, 30, 28 तक, इतना अच्छा ट्रायंगल है। उसके बाद एक राहु रेखा आएगी इनके जीवन में 29, 30 के आसपास, और यहाँ पर ही एक जीवन में बदलाव आने के भी चांसेस है 32 के आसपास, और एक बदलाव 34 के आसपास भी आएगा। ये पॉजिटिव आएगा। ये तीन तरह के बदलाव पॉसिबल होते हैं, घर बदलता, शहर बदलता या देश बदलता है व्यक्ति। अब वापस राहु रेखा पर आते हैं। एक 35 में मुझे कट नज़र आ रहा है, 29, ये कट नज़र आ रहा है लगभग 35 के आसपास, 37, 39, उसके बाद 46, 49, 53 और 54 में बहुत बड़ा ऑफशूट, 56 में भी एक छोटी सी राहु रेखा, राहु रेखा छोटी छोटी है, बहुत बड़ी नहीं है, और एक 60 और एक छोटी सी लाइन 63, 64 के आसपास है, और ये यात्रा रेखा है। अब जीवन रेखा इतनी पतली है कि ये ऑलवेज जीवन में पतले रहेंगे और तोल तोल के खाएंगे। दूसरा एक माइनस पॉइंट अगर कहूँ, किसी भी व्यक्ति के हाथ में 34 तक इनके जीवन में संघर्ष रहेगा ही, प्लस माइनस 1 ईयर पकड़ना। ये इस तरह की अगर जीवन रेखा हो तो ये संघर्ष कराती ही है। कंफर्टेबल लाइफ 34, 35 के आसपास ही इनको जीवन में देखने मिलेगी, इसके पहले इतनी कंफर्टेबल लाइन नहीं दिखेगी लाइफ, क्योंकि जीवन रेखा यहाँ से देखिए बहुत व्यवस्थित होकर चल रही है। और ये तोल तोल के खाएंगे, इसमें इतना विटामिन, इतना आयरन, इतना कैल्शियम, इस तरह की कंडीशन इनके जीवन में रहेगी। बहुत बारीक जीवन रेखा, बहुत बारीक।
और ये माइंड लाइन के पास अगर पैरेलल लाइन ऐसे चलती है तो ये व्यक्ति को नींद से रिलेटेड इश्यू भी देती है। अब इनकी धन रेखा को देखें तो पैरेलल बहुत सारी धन रेखा है, तो इनकम में इनको सुबह से लेकर रात तक बिजी रहना पड़ेगा। और ये देखिए यहाँ से ऐसे चल रही है लाइन, बहुत ज़्यादा खराबी तो नहीं है लाइन में, पर हार्ड वर्क बहुत कराएगी इनको, सुबह से लेकर रात तक बिजी रखेगी और चाहिए उतना ग्रोथ वाली लाइन नहीं है, यानी एकदम तलवार कट तो नहीं कह सकता इस लाइन को, पर इतना प्रॉब्लमदायक भी नहीं है। यहाँ से इनके जीवन में थोड़ी सी ग्रोथ इनको ज़्यादा आती दिखेगी एज ऑफ थर्टी सेवन के आसपास। और उसके पहले भी है, धन रेखा है, नहीं है ऐसा नहीं, पर सुबह से लेकर रात तक बिजी रखेंगे। इनकी लाइनें इतनी बारीक है और फिर ये चलकर ऐसे भी कंटिन्यू चल रही है। तो बहुत ज़्यादा इनकम से प्रॉब्लम तो नहीं है, एक दो जगह पर कट लगेंगे, एक थर्टी एट के आसपास, एक फोर्टी टू के आसपास, एक फोर्टी सिक्स के आसपास, एक फोर्टी एट के आसपास, और ये इन्वेस्टमेंट कराएगी फिफ्टी वन के आसपास। ये कट बीच बीच में नुकसान भी देंगे और राहु रेखा भी छोटा मोटा प्रॉब्लम देगी, क्योंकि यहाँ पर इनके मनी ट्रायंगल नहीं है। ये बहुत बड़ा माइनस पॉइंट होता है, जब राहु रेखा बड़ी भी हो और मनी ट्रायंगल हो तो कहीं ना कहीं इतना आर्थिक नुकसान नहीं जाता, पर जिनके हाथ में मनी ट्रायंगल नहीं होता उनको आर्थिक नुकसान का भी सामना करना पड़ता है। अब इस हाथ को मैं अगर देखूं तो moral of the story, struggle इनके हाथ में है ही है, थर्टी फोर थर्टी फाइव तक तो ये है ही है। धन रेखा बहुत बारीक है, मैं ये नहीं कहूँगा बहुत ख़राब है, पर बहुत ज़्यादा बिजी रखेगी इनको। साइने है, पैसा आएगा जीवन में, पर बहुत हार्ड वर्क कराएगी ये रेखा, और बीच बीच में कट भी लगेंगे, आर्थिक नुकसान का भी सामना करना पड़ेगा, पर मल्टीपल इनकम के स्रोत भी इनके जीवन में है। तो कहीं माइनस पॉइंट है तो कहीं प्लस पॉइंट भी है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे, और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।